हेलो यार, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। बच्चों, हम कर रहे थे आपका चैप्टर या अध्याय Motion या गति, और आज हम इसमें करने वाले बच्चों इन टेक्स्ट क्वेश्चंस को। तो चलिए बच्चों, बिना टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं अपने क्वेश्चंस को। तो इसमें बच्चों सबसे पहला प्रश्न है आपका question number one, what is the nature of distance time graph for uniform and non uniform motion of an object. यानी किसी वस्तु की एक समान और असमान गति के लिए दूरी ग्राफ की क्या प्रकृति होगी बच्चों। तो बेसिक सा उत्तर है बच्चों, क्या है? The uniform motion, for the uniform motion the distance time graph is a straight line. On the other hand the distance time graph of an object is in non uniform motion is curve. ठीक है बच्चों, यानी एक समान गति के लिए दूरी समय ग्राफ एक सीधी रेखा और दूसरी ओर असमान गति के लिए कैसा होगा बच्चों, वस्तु दूरी ग्राफ एक वक्र होगा, जैसे कि यहाँ पे दर्शाया गया है। ठीक है बच्चों, फिर क्या कहता है, the first graph describes the uniform motion and the second one describe the non uniform motion. यानी ये किसके लिए है, एक समान या यूनिफॉर्म Motion के लिए, और ये असमान या नॉन यूनिफॉर्म Motion के लिए बच्चों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या कहता है बच्चों ये, what can you say about the motion of an object whose distance time graph is a straight line parallel to the time axis. यानी आप उस वस्तु की गति के बारे में क्या कह सकते हैं जिसकी दूरी समय ग्राफ का समय अक्ष के समांतर सीधी रेखा है। तो ऐसा ग्राफ अगर हो तो आप क्या कह सकते हैं। तो पहली चीज क्या कह सकते हैं बच्चों, the distance time graph can be plotted as follows. यानी दूरी समय ग्राफ के निम्नानुसार किसको कैसा बनाया जा सकता है, ऐसा बनाया जा सकता है बच्चों। अब ये क्या कहता है बच्चों, When the slope of distance time graph is a straight line to the time axis, the object is at the same position as time passes. This means the object is at rest. यानी जब दूरी समय ग्राफ का ढलान समय अक्ष के समांतर एक सीधी रेखा होता है तो समय बीतने पर उस वस्तु के स्थिति में क्या होता है, कोई परिवर्तन नहीं होता। इससे वह कह सकते हैं कि वह वस्तु आराम की अवस्था या विराम अवस्था या विश्राम अवस्था में है बच्चों। ठीक है, ये बेसिक चीज है जो बताती है कि ऐसे ग्राफ में क्या हमें पता चलता है बच्चों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन है question number three. Question number three क्या कहता है, what can you say about the motion of an object if its speed time graph is a straight line parallel to time axis. यानी यदि किसी वस्तु का गति समय ग्राफ समय अक्ष के समांतर एक सीधी रेखा हो तो आप उसकी गति के बारे में क्या कह सकते हैं बच्चों? यानी कैसा ग्राफ होगा बच्चों? जैसे कि यहाँ दिखाया गया ऐसा ग्राफ होगा, velocity time graph. Since there is no change in the velocity of the object y axis value at any point of time, x axis value, the object is said to be in uniform motion. यानी x वाले और y वाले में आपको कोई भी परिवर्तन नहीं मिल रहा है, x पे मान में कोई परिवर्तन नहीं मिल रहा है, तो ऐसी स्थिति में वस्तु क्या है, एक समान गति या यूनिफॉर्म Motion में होगी बच्चों। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन है question number 4, what is the quantity which is measured by the area occupied below the velocity graph? यानी वेग समय ग्राफ के नीचे व्यक्त व्याप्त क्षेत्र द्वारा मापी जाने वाली मात्रा क्या है? Considering an object in uniform motion, its velocity time graph can be represented as follows. यानी ये क्या किया हमने, एक वेलोसिटी टाइम ग्राफ या वेग समय ग्राफ बना लिया और ये इसका क्या है, जगह होगी जिसमें ग्राफ में रिप्रेजेंटेशन किया जा रहा है। ठीक है बच्चों, अब आगे बढ़ेंगे बच्चों। तो इसमें क्या हुआ बच्चों, now the area below the velocity time graph is the area of rectangle. यानी वेलोसिटी टाइम ग्राफ में एरिया जो रेक्टेंगल में दिया है वही वेलोसिटी टाइम ग्राफ का एरिया होगा बच्चों। यानी वेग समय ग्राफ के नीचे का क्षेत्र आयत ओ ए बी सी का क्षेत्रफल जो ओ ए गुणा ओ सी द्वारा दिया गया है। ठीक है बच्चों, ये क्या करता है, यहाँ पे ओ ए वस्तु का वेग और ओ सी समय का प्रतिनिधित्व करता है। इसलिए छायांकित क्षेत्र को इस प्रकार दर्श-, भी दर्शाया जा सकता है, जैसे कि area under the velocity time graph is equal to velocity गुणा टाइम। यानी वेग समय ग्राफ के अंतर्गत क्षेत्रफल हो गया किसके बराबर, वेग गुना समय के बराबर। अब इसमें हम क्या करें बच्चों, वेलोसिटी एज को डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू से और प्रीवियस इक्वेशंस को हम क्या करें, एक साथ रिप्रेजेंट कर दे तो हमें total displacement of the object मिल जाएगा। यानी ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ जो हमें दिख रहा है, वेग समय ग्राफ है, इसके अगर इतने एरिया को हम कैलकुलेट कर लें तो हमें कुल विस्थापन या डिस्प्लेसमेंट उसका दिखाई दे जाएगा बच्चों। तो बच्चों यहाँ पे होती है वाली वीडियो कंप्लीट। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you.